कहा जाता है कि धुआं उठने का मतलब होता है कहीं ना कहीं आग सुलग रही है। एक खुसफुसाहट का आज अंत हो गया। जेडीयू के अध्यक्ष ललन सिंह को आज उनके पद से हटा दिया गया। नए अध्यक्ष बिहार के सीएम Nitish कुमार खुद बन गए हैं। ललन सिंह को हटाए जाने की खबरें पिछले एक हफ्ते से चल रही थीं। इस खबर के साथ ही साथ यह खबर भी चल रही है कि Nitish कुमार महागठबंधन से अलग होकर एनडीए के साथ जाएंगे। धुआं उठा है तो निश्चित ही आग भी लगी होगी, क्योंकि यह आग दोनों तरफ देखने को मिल रही है। ललन पर आरोप रहा है कि वो जेडीयू की बजाय आरजेडी के लिए काम कर रहे थे। कहा जा रहा है कि जेडीयू को तोड़ने की भी प्लानिंग चल रही थी। बता दें कि ललन सिंह ने अपने पद से इस्तीफा देने के बाद पार्टी के नए अध्यक्ष के लिए खुद Nitish कुमार के नाम का प्रस्ताव आगे रखा। इस्तीफा देने से पहले ललन सिंह सीएम Nitish कुमार के साथ एक ही गाड़ी में सवार होकर पहुंचे थे। बैठक से पहले समर्थकों ने Nitish के पक्ष में नारे लगाए। कार्यकर्ताओं ने Nitish कुमार जिंदाबाद, Nitish कुमार देश के प्रधानमंत्री बने के नारे लगाए। ऐसे में ललन सिंह के इस्तीफे को लेकर सबके बयान भी सामने आ रहे हैं। बिहार विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा ने कहा, ललन सिंह की विदाई बहुत बेइज्जती से हुई है, इससे अच्छा तो पहले ही इस्तीफा दे देते। दुनिया के सामने अपनी फजीहत करवाई है ललन सिंह ने। ललन सिंह के लिए हमें बुरा लग रहा है, उनके साथ बहुत बुरा हुआ है। बिहार सरकार के वरिष्ठ मंत्री विजय चौधरी ने कहा, ललन सिंह ने बताया कि उनको लोकसभा चुनाव लड़ना है, इसलिए इस्तीफा दिया। जेडीयू के बीजेपी के साथ जाने की खबरों पर विजय चौधरी ने कहा, बीजेपी के साथ जाएंगे या नहीं, इकरारनामा क्या मीडिया को दे दे। आपको बता दें कि ललन सिंह ने अपने अध्यक्षीय भाषण में कहा, चुनाव में अपनी सक्रियता को देखते हुए मैं अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे रहा हूं और Nitish कुमार का नाम अध्यक्ष पद के लिए प्रस्तावित करता हूं। जेडीयू की यह बैठक राजधानी दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में आयोजित की जा रही है। बैठक में शामिल होने के लिए तमाम नेता पहुंच रहे हैं। बिहार के मंत्री विजय कुमार चौधरी से जब पूछा गया कि क्या वह जेडीयू के अगले राष्ट्रीय अध्यक्ष होंगे, उन्होंने कहा, आप मुझे यह बताने वाले पहले व्यक्ति हैं। हम बैठक में एजेंडे में उठाए गए मुद्दे पर चर्चा करेंगे। वर्तमान में ललन सिंह जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। अगर वह राष्ट्रीय हैं मुखिया, फिर ऐसी बातें क्यों आएगी? वह ठीक काम कर रहे हैं। ऐसे में क्या कुछ सही है, क्या गलत है, ललन सिंह ने क्यों इस्तीफा दिया, ये तो पार्टी जाने। आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताएं। देश और दुनिया की ऐसी तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए India News.